इस बिंदु में हम पढ़ेंगे कि गुप्त काल में तथा हर्षवर्धन के काल में इंडिया में किस तरह का शासन चलता था, किस तरह प्रशासन को हैंडल किया जाता था और राजा क्या क्या मतलब करता था अपने प्रशासन को हैंडल करने के लिए। तो सबसे पहले तो आपको प्रशासन का मतलब बता देना जरूरी है। देखिए प्रशासन मतलब क्या होता है, जैसे कि मैंने ये ड्रॉ किया यहाँ पे, ये आपको लग रहा होगा अमीबा जैसा, लेकिन अमीबा नहीं है, ये है एक राज्य और यहाँ पे है इसका पॉइंट जहाँ पे मेरा राजा बैठा हुआ है, ठीक है ना। तो राजा का फर्ज है कि अपने राज्य के लोगों की रक्षा करेगा। अशोक ने कहा था ना कि जो राज्य की प्रजा है वो राजा के पुत्र समान, संतान समान होती है। तो फर्ज है राजा का कि उसकी रक्षा करेगा, उसको प्रॉपर डेवलपमेंट देगा। अब ये हो सकता है कि मगध हो आज से 2000 साल पुराना वाला, या फिर आज वाला बिहार हो, कोई भी होगा तो प्रशासन मतलब यही होता है कि देख रेख करना, डेवलपमेंट करना, नियम कानून फॉलो करवाना, अच्छे नियम कानून बनाना। प्रशासन का मतलब यही सब होता है। जैसे कि मैं अगर कहूँ कि बिहार की प्रशासनिक व्यवस्था सही नहीं है, इसका मतलब क्या कि लोग नियम कानून फॉलो नहीं कर रहे हैं, सरकार पावरफुल नहीं है, मनमानी कर रहे हैं। मैं कहूँ कि दिल्ली की जो है प्रशासनिक व्यवस्था बहुत सही है, इसका मतलब क्या है कि लोग जो है रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हैं। तो प्रशासन मतलब आप समझ रहे हो थोड़ा थोड़ा, हाँ। तो हमारा पॉइंट क्या था कि इन राज्यों का प्रशासन कैसे चल रहा था, किन राज्यों की बात की गई है, तो गुप्त साम्राज्य के राज्य की बात की गई तथा हर्षवर्धन के काल की बात की गई है। तो गुप्त साम्राज्य यानी कि 300 एडी के बाद वाला तथा हर्षवर्धन यानी कि 600 एडी के बाद वाला, दोनों जो थे, देखिए ये है गुप्त साम्राज्य तथा ये है हर्षवर्धन का एरिया जो है। तो आप देख सकते हो कि कितने ज़्यादा एरिया में कवर किया हुआ है दोनों ने, और अलग अलग टाइम पीरियड है, सेम प्लेस है लेकिन अलग अलग टाइम पीरियड है, तो टाइम पीरियड में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना। देखिए तो प्रशासन का मतलब तो आप जान गए। कहा गया है कि प्रशासन की प्राथमिक इकाई, ये जो पॉइंट लिया गया डायरेक्ट मैंने बुक से लिखा है आपको, ठीक है ना। कहा जा रहा है प्रशासन की प्राथमिक और सबसे छोटी इकाई वो क्या होती है, तो वो होते हैं लोग। किसी भी जगह का ले लीजिए या किसी भी समय का ले लीजिए, जैसे आज चल रहा है 2022 तो आज का ले लीजिए कि सबसे छोटी इकाई क्या है प्रशासन की, तो लोग होते हैं, गांव होता है, है ना। अब 1000 साल पीछे चल जाइए, 2000 साल पीछे चल जाइए, उस समय भी सबसे छोटी इकाई तथा सबसे छोटी मतलब महत्वपूर्ण इकाई जो रहेगी लोग और गांव ही रहेंगे। तो इसलिए यहाँ पे गांव लिखना ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है ना। सबसे छोटी इकाई होती है गांव। तो कहा जा रहा है, जैसे मैंने यहाँ पे ये क्यों ड्रॉ किया है, मैं आपको बताना चाहता हूँ एक चीज़। अब यह है हमारा राज्य और ये जो एरिया आप अंदर में देख रहे हो गोला, ये है इसकी राजधानी और राजा मेरा बैठ रहा है यहाँ पे। तो नियम कानून फॉलो करवाना है, जनता की रक्षा करना है, प्रजा को डेवलपमेंट चाहिए, चाहिए ही चाहिए, बिल्कुल चाहिए भाई। तो इन सब चीज़ों के लिए क्या करता है राजा, सैनिक रखता है और क्या रखता है, कर्मचारी रखता है, मंत्री रखता है, सारी चीज़ें रखता है। इन सब चीज़ों को रखने के लिए आपको उसको वेतन देना पड़ेगा, ये सब चीज़ें करनी पड़ेगी, करना पड़ता है कि नहीं? उसके लिए आपको लेना पड़ेगा टैक्स, समझे? तो टैक्स लेना पड़ता है आपको, टैक्स लीजिए यहाँ से यहाँ से, मतलब जितना आपका राज है वहाँ से आप टैक्स ले सकते हो। सारा खेल जो है ना हिस्ट्री में टैक्स का ही है कि जितना बड़ा आपका एरिया होगा, जितना बड़ा साम्राज्य आपका होगा, उतना ज़्यादा आप टैक्स बटोर सकते हो, ठीक है। और डिपेंड करता है कि अगर नदी किनारे आपका राज्य बसा हुआ है तो इसका मतलब आपको ज़्यादा टैक्स मिलेगा क्योंकि ज़्यादा फसल उपजती है। पठार पे बसा हुआ आपका तो ज़्यादा टैक्स नहीं मिलेगा। तो यही होता है। तो अगर ये राजा चाहता है कि यहाँ के लोग जो हैं सुरक्षित रहें तो क्या करेगा, सैनिक तैनात करेगा। इनको देने के लिए पैसा चाहिए, पैसा कहाँ से लाएगा, जनता से ही लाएगा, टैक्स लेगा। हम्म? तो ये हो गई हमारी थोड़ी पुरानी व्यवस्था, मतलब 300 एडी के पहले वाला, ओके। लेकिन अभी 300 एडी के बाद से क्या हो रहा है कि राजा ने दिमाग लगाया, वहाँ के जितने भी राजा महाराजा थे उस एरिया के जहाँ पर राज हो रहा था, है ना, उसने दिमाग लगाया कि यार ये तो पुराना नियम है, इसको थोड़ा सा बदलना चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है, सैनिक यहाँ भेजो। अब दूरी भी है ना, मैप में तो आपको जैसे मैंने बनाया तो छोटा लग रहा होगा, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है, दूरी बहुत ज़्यादा होती है, है ना, कि यहाँ से यहाँ मान लीजिए कि दूरी है हंड्रेड किलोमीटर, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी। अब इसमें कई गांव होंगे, हज़ारों गांव हो सकते हैं, छोटे छोटे गांव तो छोटा छोटा होता है ना एक राज्य में। जैसे भारत में कितने गांव हैं, तो बहुत ज़्यादा गांव है, सोलह लाख से भी ज़्यादा गांव है, ठीक है। फिर नगर हैं छोटे छोटे, तो इसी तरह इसमें बहुत सारे गांव होंगे छोटे छोटे, और गांव में होंगे क्या लोग। अब देखिए पहले उतनी आबादी थी नहीं ज़्यादा, चारों तरफ जंगल ही था, पहाड़ ही थे, यही सब चीज़ें थी। तो यही हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ से यहाँ की दूरी है मान लीजिए हंड्रेड किलोमीटर, राजा को यहाँ से यहाँ शासन करने में काफ़ी ज़्यादा कठिनाइयों का सामना कर पड़ जाएगा, समझे ना। तो प्रॉब्लम यहीं पे क्रिएट हो जाएगा। तो राजा कहा कि यार ये तो शासन व्यवस्था बड़ा दिक्कत है, और उसमें ये दिक्कत हो जाता है कि ये पड़ोसी राज्य जो है हमारा यहाँ पे बसा हुआ, ये यहाँ पे अटैक करके इस एरिया को कैप्चर कर लिया। आप यहाँ राजस्थान सॉरी राजधानी में बैठे हुए हैं, वहाँ से आप सैनिक भेजना चाह रहे हो, भेजते भेजते देख रहे हो कि हड़प के ये अपना अपने में मिला लिया। तो देखिए कि इतना इसका कट गया एरिया, इसमें शामिल हो गया। अब इसके लोग जो हैं इसके हो गए, इसका एरिया बढ़ गया यहाँ तक, इसका एरिया यहाँ तक कम गया। तो देखा कितना प्रॉब्लम है वहाँ पे। तो दिमाग लगाया राजाओं ने, कहा कि यार ऐसे तो काम चलेगा नहीं। तो इन्होंने क्या किया, देखिए कहा जा रहा है आपको क्या पॉइंट पकड़िए कि आर्थिक सामाजिक सैन्य शक्ति रखने वाले लोगों द्वारा शासन करवाया गया वहाँ पे, कि यहाँ से किसी गांव को चुना गया, या क्या मैंने क्या बताया कि बहुत सारे गांव हैं, राज्य में बहुत सारे गांव हैं, टुकड़ों में बटा हुआ है। तो इसने क्या किया कि ये गांव में एक बंदा रह रहा था, ये गांव में एक बंदा रह रहा था, ये गांव में एक बंदा रह रहा था, कई सारे गांव थे। प्रत्येक जगह से एक ऐसा व्यक्ति को ढूंढा जो या तो मतलब पैसे का मामले में बहुत ज़्यादा बड़ा हो, जैसे होता है ना ज़मींदार सब, बहुत सारा ज़मीन होता है उनके पास, या सामाजिक मतलब ऐसा सोशल आदमी होता है, उसका भी जान पहचान बहुत होता है। जैसे नेता देख लिया आजकल कितना जान पहचान होता है उसको, लोग उसकी मानते हैं, है ना। या सैन्य शक्ति उसके पास हो, या मतलब लठैत रखे हुए है, ये सब चीज़ करे हुए है, उसके पास अपनी छोटी सी आर्मी है। तो इन लोगों को पकड़ो और बोलो कि देखो भाई, आप क्योंकि मेरे राज्य में रह रहे हो, इसलिए राजा चाहते हैं कि आप जो है इस गांव को कवर करो और, और आप जो है अपना पर्सनल आर्मी रखो, ठीक है ना। आप अपने आर्मी में सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, एक हज़ार जितना भी लोग रखना है रखो, और उस गांव से जो टैक्स आएगा आप रखिएगा, समझे। लेकिन इसका एक हिस्सा आपको कहाँ देना है, आपको देना है राजा को, समझे। और ये सब कब हो रहा था, तो इस टाइम पीरियड में हो रहा था। तो इसने ऐसा तो बोला कि ऐसा ऐसा होगा, तो बोला ठीक है, हमको तो और सोने पर सुहागा हो गया, यहाँ वाले लोग हैं कहीं हम तो खुश हो गए, अब बटोरेंगे खूब पैसा यहाँ से, और बीस परसेंट देना होगा राजा को, या तीस परसेंट या साठ परसेंट, जितना भी देना हो। तो वही चीज़ किया यहाँ पे, कहा कि बहुत बढ़िया व्यवस्था है, हम पर्सनल आर्मी भी रख सकते हैं, गांव में थोड़ा सा रुतबा भी रहेगा, मूछों पे ताव दे के निकलेगा बाहर, लोग सलाम सलाम, छोटा राजा उसे कह सकते हो, मिनी किंग, है ना। ये हो गया मेन किंग, ये सब मिनी मिनी किंग हो गया। अब इसमें जो है मैंने क्या बताया, छोटे छोटे गांव है तो कई तरह के मिल सकते हैं आपको प्रभावशाली व्यक्ति। तो प्रभावशाली व्यक्तियों को यहाँ पे बनाया गया ये सब। तो इसमें तो छोटे छोटे ढेर सारे हो गए, मतलब देख सकते हो ना, यही आपको बताने की कोशिश की गई, इस तरह की प्रशासनिक व्यवस्था लाई गई। अब यहाँ पे मान लीजिए अटैक होता है, ये राजा भी अटैक नहीं किया, सोच रहा है, योजना बना रहा है, यहाँ पर अटैक हो गया, यहाँ पे छोटे छोटे मिनी किंग्स हैं, मिनी माने छोटा, तो यहाँ पे मिनी किंग्स हैं, इनको पता चल गया इस पर अटैक हुआ, तो मेरे पर अटैक कर रहा, तुरंत एकदम लठैत निकाला, भाला बर्छा निकाला, और दो गांव से इधर से लोग ले आया, कहा कि चलो इसको मार के बजाता है। अब एक आदमी को भेजा घोड़े पर कि जाओ तुम राजा को खबर पहुँचाओ कि हम पे जो है सो अटैक हुआ। वो वो व्यक्ति वहाँ घोड़ा पहुँचते पहुँचते यहाँ पे गया, राजा के पास खबर पहुँची, राजा बोले कि सैनिक तैनात करो, हम तुरंत निकलेंगे अभी वहाँ पे और यहाँ पे युद्ध करके इसको मज़ा चखाएंगे। तो राजा यहाँ पे पहुँचने लगा, धीरे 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 पहुँचते पहुँचते जब यहाँ देखता है तो पहुँचता कि ले तो युद्ध हुआ नहीं, इधर वाले को मार के समेट दिया है। और उल्टा क्या किया लोग कि इधर वाले इतने ज़मीन को हड़प लिया, इधर वाले जितने भी सामान थे, जितने भी लोग थे उसको मार के खदेड़ दिया इधर। तो यह काफ़ी एक तरह से अच्छी व्यवस्था थी, लेकिन जो चीज़ जितना ज़्यादा मीठा लगता है थोड़ा डायबिटीज़ दे देता है। तो वही चीज़ यहाँ पे हुआ कि आगे आपको बताऊंगा कि अब क्या हो गया कि राजा काफ़ी दूर है और लोग एकदम बेफिक्र होकर रह रहे हैं। तो कभी कभी ऐसा होता है कि कोई बिंदु का मतलब कोई गांव का व्यक्ति ज़्यादा पावरफुल होने लगा, ठीक है ना, उसका गांव जो है किस तरह पावरफुल होने लगा और बगल वाले पर अटैक करके इसको हथिया लिया।
और धीरे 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 राजा जो हमारा किंग है वो राजा जो है लापरवाही किया तो धीरे धीरे ये बड़ा होने लगा। तो धीरे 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 इसकी आर्मी बढ़ती गई और फिर राजा की बैंड बजा देता था। तो ये व्यवस्था काफ़ी अच्छी भी थी और उतनी ही ज़्यादा बुरी भी थी। कहा जा रहा है महत्वपूर्ण प्रशासकीय पद का अनुवांशिक होना। यहाँ पे इस व्यवस्था में एक चीज़ और देखा जा रहा है कि महत्वपूर्ण प्रशासनिक, प्रशासकीय पद जो थे उनका अनुवांशिक किया गया। पहले क्या होता था, चाणक्य जो हमारे थे उन्होंने कहा था कि किसी भी चीज़ को, नहीं कोई भी सीट अगर खाली है, जैसे कि प्रधानमंत्री का सीट खाली है, मुख्यमंत्री का सीट खाली है, या किसी भी मतलब कुछ भी हो सकता है ना, उसका सीट खाली है तो उस व्यक्ति को देना चाहिए जो योग्य है, है ना। प्रधानमंत्री का सीट खाली है तो उस व्यक्ति को दीजिए जो प्रधानमंत्री होने के डिजर्व मतलब करता है, है ना। लेकिन यहाँ पे देखा जा रहा है 300 एडी के बाद कि उसे अनुवांशिक कर देगा। अनुवांशिक मतलब समझते हो, यानी कि अगर मैं प्रधानमंत्री हूँ तो मेरा बेटा भी प्रधानमंत्री बनेगा। इसके एडवांटेज भी हैं थोड़ा बहुत, और उल्टा मतलब मैंने क्या बताया, जो चीज़ मीठी लगती है उससे डायबिटीज़ भी होता है। तो एडवांटेज भी है और डिसएडवांटेज भी बहुत ज़्यादा है, फ़ायदा भी है और नुकसान भी है। हुआ क्या इसे देखिए, पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। तो महत्वपूर्ण प्रशासकीय पद का अनुवांशिक कर दिया गया प्रधानमंत्री के लिए, मुख्यमंत्री के लिए, स्वास्थ्य मंत्री के लिए और भी जो जो सेनापति के लिए, तो ये सबको अनुवांशिक कर दिया गया कि उनको जो अब बेटा होगा उसका वही वही बनेगा। कहा जा रहा है कि इसी तरह का उदाहरण दिया है कि हमारे जो कवि हरिसेन थे उन्होंने महादंड नायक का पद संभाला था। हरिसेन वही था समुद्रगुप्त के दरबार में था, दरबार में था ना, और क्या था, कवि भी था, यानी कि दरबारी भी था तथा कवि भी था। इसी ने समुद्रगुप्त की प्रशस्ति लिखी थी, जो कहाँ से निकला था, तो प्रयागराज की प्रशस्ति, मतलब स्तंभ था ना अशोक वाला, उससे निकला था। उसे प्रयागराज की प्रशस्ति भी कहा जाता है, इलाहाबाद की प्रशस्ति भी कहा जाता है। तो हमारा जो कवि हरिसेन था वो महादंडनायक का पद संभाले हुए था। तो महादंडनायक मतलब क्या होता है, जैसे अभी क्या है, सुप्रीम कोर्ट का जो होता है जज, उसी तरह का होता है, मतलब सबसे ज़्यादा पावर उसी के हाथ में होता है। महादंडनायक नहीं हो जाता है आपका कहीं एक तरह से कि जज ही जो न्याय करता है। तो दंड, दंड से आप रिलेट कर सकते हो ना कि दंड देता है लोगों को, कोई बेईमानी कर लिया, कोई चोरी कर लिया तो उसको दंड दिया, यानी कि जज हो गया एक तरह का। अब जो है भविष्य में क्या होगा कि क्योंकि हरिसेन जो है हमारा महादंडनायक बन गया है, जज बन गया है, चीफ जस्टिस बन गया है एकदम, तो भविष्य में ऐसा है कि उसका बेटा भी चीफ जस्टिस बनेगा, ठीक है ना। यही चीज़ यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है।
पहला परिवर्तन ये हुआ कि छोटे छोटे एरिया दे दिए गए सबको और प्रभावशाली लोगों को राजा के अंदर रखा गया, कहा कि टैक्स लीजिए, थोड़ा सा हमको भी दीजिए और आप संभालिए उस जगह को। बाकी राज, राजा तो हम ही रहेंगे, आप रहेंगे मिनी किंग। और दूसरा किया गया कि जो भारी भारी पद थे, जो बड़े बड़े पद थे, उसको अनुवांशिक कर दिया गया, ठीक है ना। तो अनुवांशिक से ही एक फ़ायदा ये था कि जैसे मान लीजिए मेरा बच्चा जो है, मैं हूँ चीफ जस्टिस, मेरा बच्चा जो है मैं उसे बचपन से ट्रेनिंग दूंगा कि बेटा देखो ऐसा ऐसा है, तुम भी चीफ जस्टिस बनो, और उसे पढ़ाऊँगा उस लेवल पे। तो बचपन से सीखते रहेगा, बारह चौदह साल सीखेगा, बीस साल सीखेगा, तो दिक्कतें नहीं आएंगी, ठीक है, और वो भी बनेगा फिर चीफ जस्टिस। लेकिन शुरुआत में ऐसा हुआ कि मतलब सिखाया गया बच्चे को, ये किया गया, तो काफ़ी ज़्यादा इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिले। लेकिन बाद में भविष्य में ये हुआ कि मैं मेहनत कर रहा हूँ, मेरा बच्चा जो है बदमाशी कर रहा है, के टी एम लेके घूम रहा है, <laughs> समझे ना। तो ये होता है कि मेरा बच्चा आवारा है, लेकिन क्योंकि अनुवांशिक पद है इसलिए उसे भी चीफ जस्टिस बनना है, तो ये तो बिल्कुल सही नहीं है। चाणक्य ने क्या बोला था, जो डिज़र्व करता है उसी को बनाया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर बच्चा जो है आवारागर्दी कर रहा था, उसको चीफ जस्टिस बनाओगे कोई फ़ायदा नहीं होगा। इंडिया में क्या है कि एग्ज़ाम लिया जाता है, मेरिट के बेस पे होता है, है ना। अगर आप रेलवे के अधिकारी हैं तो ऐसा नहीं कि आपका बच्चा भी रेलवे का अधिकारी बनेगा, नहीं, पढ़ेगा जॉब लेगा तभी बनेगा। लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया है कि अनुवांशिक कर दिया गया। यही चीज़ आपको बताने की कोशिश की गई थी। लेकिन देखिए यहाँ पे कि नेता वगैरह होता है, मतलब खुद तो दूध के धोले होते नहीं हैं, सब झूठ बोलते कि नेता बन जाते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, लेकिन उनका बच्चा भी भविष्य में घुस जाता है। बॉलीवुड में देखिए वैसे होता कहा जाता है ना कि बहुत ज़्यादा नेपोटिज्म फैला हुआ है, मतलब जो एक्टर है फेमस अपना बच्चा को घुसा देता है, डायरेक्टर अपने बच्चे को घुसा देता है, और ये सब जो है ना बहुत कचरा हो जाता है इससे, टैलेंट है नहीं, टैलेंटलेस लोग हैं। तो यहीं पे बताया गया है कि इस किस तरह से इसके एडवांटेज हैं कि एक तो सीखने को मिल सकता है बचपन से, लेकिन डिसएडवांटेज यही है कि जिसको हकदार नहीं है उसको बना दिया गया तो वही ना होगा, लॉस हो जाएंगे। कहा गया है कि एक परिवर्तन यहाँ पे और देखने को मिला कि एक व्यक्ति जो है इस काल में वो कई पद पे विराजमान रह सकता है। वही आपका एग्जाम्पल दिया गया है कि एक से अधिक पदों पर कार्यरत व्यक्ति। पहले ऐसा नहीं था, पहले एक व्यक्ति था, एक ही चीज़ को संभालता था, लेकिन यहाँ के बाद से 300 एडी के बाद से एक व्यक्ति जो है मल्टीपल काम कर सकता है। जैसे कि जो हमारा हरिसेन था वो महादंड नायक भी था तथा कुमार कुमारामात्य भी था, यानी कि इंपॉर्टेंट मिनिस्टर था, महत्वपूर्ण मंत्री था। कभी हरिसेन में लिखा ना, तो देखा। अब देखते हैं आगे, खतरा। खतरा कहने का मतलब कि राजा को जो था इन लोगों से खतरा हो गया था बाद में। मैंने क्या बताया कि धीरे धीरे जो लोग हैं अब क्योंकि अपना छोटा सरकार चला रहे हैं, प्राइवेट गवर्नमेंट चला रहे हैं वहाँ पर, तो टैक्स लेंगे, ये करेंगे, सेना में भर्ती करते जाएंगे लोगों को और पड़ोस वाले पर अटैक करके उसको हथिया लेंगे, या फिर दोनों दोस्ती कर लेगा, अब मान लीजिए दो पावरफुल नेता है यहाँ पे, यहाँ पे भी हो गया पावरफुल बड़ा सा, यहाँ पे भी हो गया। अब ये दोनों मिल जाते हैं, तीसरे को भी आ, मतलब इन्फ्लुएंस कर लेंगे कि भाई मेरे साथ मिल जाओ, अब राजा की बैंड बजाते हैं और हम लोग शासन यहाँ पे करेंगे, तुम प्रधानमंत्री रहना, हम मुख्यमंत्री रहेंगे, आप राजा बनिएगा। तो ऐसे करके राजा को अटैक कर देते थे। राजा जो करता था बेचारा किल्ला, तो सांप को दूध पिला रहे थे, है ना। वही चीज़ यहाँ पे हो जाता है कि सांप को दूध पिलाया और फिर अटैक कर दिया गया। तो ऐसा मतलब हिस्ट्री में देखा भी, अभी राष्ट्रकूट वाला आपको एग्जाम्पल मिलेगा आगे सेवन क्लास में कि चालुक्य वंशों ने जो है किस तरह से व्यवस्था अपनाई थी तथा राष्ट्रकूट वाला एक छोटा सा एरिया से शुरू करके धीरे धीरे मतलब पूरे में फैलता गया और चालुक्य वालों को बैंड बजा दिया। अब चालुक्य वालों को हारने में थोड़ा सा दिक्कत मतलब अपना लक्षण भी था, पल्लव वालों से लड़ते रहता था दिन रात, लड़ते लड़ते क्या होता है कि राज्य कमजोर हो जाता है, ठीक है ना। तो वही चीज़ें हैं आगे। हमारा नेक्स्ट बिंदु है एक नई प्रकार की सेना। तो ये जो दिया गया है बुक में, प्लीज़ आप इसे पढ़ लो वीडियो स्टॉप करके, ठीक है ना। चलिए, आपने पढ़ ही लिया होगा, मुझे भरोसा है आप पर। अब देखिए बताया गया इसमें कि पहले के ज़माने में क्या होता था कि एक कंट्री है मान लीजिए बहुत बड़ा। अब कंट्री की बाउंड्री कभी ऐसे नहीं होती, अमेरिका नहीं है, इंडिया है ये, ठीक है ना। अमेरिका में ऐसे ऐसे कंट्री आपको मिलेगा, ऐसे एकदम रहेगा, country one, country two, country three, country four ऐसे रहता है, लेकिन इंडिया में ऐसे होता है। यहाँ पे बताने की कोशिश किया गया है आपको कि 300 एडी से पहले, यानी कि गुप्त वंश से पहले और थोड़ा उससे पहले ही, कि राजा क्या करते थे कि एक विशेष तरह की सेना रखते थे। सेना क्या होता था कि उसमें घोड़ा, हाथी, ऊँट, गधा, कुत्ता, खच्चर सब हो सकता था, है ना, जो मतलब लड़ने के काम आ जाए। उसमें आपको हाथी के चलाने वाला रहता था, महावत रहता था, सारे मतलब होते थे, पैदल चलने वाले रहते थे, घुड़सवार रहते थे, रथ पर लड़ने वाले होते थे, तीर चलाने वाले, गदा चलाने वाले, सब होता था कि नहीं। तो ऐसा होता था। और राजा जो करता था डायरेक्ट शासन करता था सब जगह कि यहाँ मेरे, यहाँ तो ऐसा होगा कि बीच में तो रानी होती नहीं कभी, साइड में ही थोड़ा सा होता है। राजा का सेना हर जगह पे बॉन्डिंग पे रहता था इस तरह से, और राजा जो है टैक्स वसूलता था और सेना का खर्च चलाता था, ये सब चीज़ें करता था। और हाँ, वेतन भी देता था, ठीक है ना, वेतन भी देता था। पर अब हुआ ये यहाँ पे कि 300 एडी के बाद, हालांकि कुछ कुछ चीज़ें पहले से शुरू हो गई, लेकिन अब 300 एडी बुक में दिया है तो मान सकते हो। अब राजा ने दिमाग लगाया फिर से, मैंने जैसे आपको बताया कि किस तरह से छोटे छोटे टुकड़े दे दिए गए, तो ठीक सेना में भी यही हुआ कि अब राजा कहा कि यार इतना दूर है, मतलब इन्फॉर्मेशन पहुंचाने में टाइम लगता है, यहाँ से यहाँ सौ किलोमीटर है, यहाँ से यहाँ अटैक हो जाता है, तो ये सब चीज़ें हो जाती हैं। तो राजा ने क्या कहा कि अब ये सब पुराना सिस्टम नहीं करना, हमको थोड़ा सा नया चलाना है। अब हम चालू करेंगे सामंत व्यवस्था, जो कि जितनी ज़्यादा मीठी थी उतना ही ज़्यादा जहरीला भी साबित हुई बाद में। कहा जा रहा है कि इसमें होता था ये कि राजा क्या करता था कि यहाँ से बंदे हायर करता था, ठीक है ना। मान लीजिए कि यहाँ पे पंद्रह बंदे हो गए, तो इनको दे दिया जाता था ज़मीन, यहाँ पे दो तरीके हो सकते हैं कि ये ज़मीन एक, एक को दे दिया, ये तुम पकड़ो एक को, ये ज़मीन दे दिया दो को, ये ज़मीन दे दिया तीसरे को, ये ज़मीन दे दिया चौथे को। इस तरह से होता था कि तुम पकड़ो ये ज़मीन और क्या करना कि तुम इस जगह से टैक्स बटोरना, ठीक है ना, टैक्स बटोरना और हमें ला के देना। हमें कितना देना है, सौ परसेंट जो तुमने बटोरा है वो हमें नहीं देना है, हमें देना है कुछ हिस्सा उसका, लेकिन बाकी टैक्स तुम अपने पास रखो और अपनी सेना यहाँ पे बनाओ। मिनी राजा वाला सिस्टम मैंने बताया ना, मिनी किंग, अपनी सेना बनाओ और इसका पेट कहाँ से पालो, तो जो तुम टैक्स बटोरे हो उससे पेट पालो और टैक्स का हिस्सा हमें भी दो, ठीक है। तो ये लोग कहा ठीक है हम ऐसा ही करेंगे, और हुआ, सक्सेसफुल हुआ भी ये। मतलब राजा के कैसे होता ना कि कुछ कुछ एकदम विश्वसनीय व्यक्ति होते हैं तथा कुछ कुछ विश्वासघाती होते हैं। तो विश्वसनीय व्यक्ति जो थे वो मतलब काम किए, राजा को टैक्स बटोर के भी दिए, यहाँ से डायरेक्ट भिजवाएं और अपने भी सैनिक चलाएं। इधर से कोई राजा अटैक कर रहा है तो उसको बजाएं बढ़िया से। तो ये हो गया हमारा विश्वसनीय व्यक्ति वाला। अब हम देखते हैं कि विश्वासघाती जो व्यक्ति होते हैं, है ना, बेईमान व्यक्ति, वो कैसे काम करते थे। वो क्या करता था कि जब देखता था कि मतलब टैक्स मिल रहा है, सारी चीज़ें हैं, तो हम राजा को क्यों दें, हम खुद अपने ना रख लें, है ना। तो ये लोग फिराक में रहता था कि राजा को किस तरह मरवा दें या ये चीज़ करें वो चीज़ करें, या फिर राजा किसी लड़के मर जाए तो हम जो है इस एरिया पर कब्जा कर लेंगे और धीरे धीरे इसको फैला के यहाँ तक लेके आएंगे, ठीक है ना। तो यही चीज़ है, इसको कहा गया है नई प्रकार की सेना। आपको इस व्यवस्था से फ़ायदा यही होता था कि मान लीजिए राजा के यहाँ पे अटैक करना है इस देश पे, है ना, तो यहाँ से इंफॉर्मेशन इसको भिजवा देता था कि चलो यार वहाँ चलते हैं, इस पर अटैक करते हैं। तो इस रास्ते में जितने भी गांव पड़े, जितने भी सामंत हैं, सबको बटोर लिया, सबको बटोर लिया, यहाँ पे जाके अटैक कर दिया। और सबसे अच्छी बात इसमें ये थी कि राजा किसी भी सैनिक को वेतन नहीं देता था। वेतन अपने लोग देता था कौन, तो सामंत लोग जो होते थे वो वेतन देता था। यहाँ पे एक मोटा आदमी बैठता था, मोटा मतलब मजबूत आदमी बैठता था, छोटे छोटे सेना रखता था, उसको देता था। समझ रहे हो पॉइंट? तो यही होता था। तो इसमें आपको फ़ायदा यही है कि आपको किसी को वेतन नहीं देना है, कोई झंझट नहीं है, उल्टा आपको टैक्स देगा वो लोग। लेकिन नुकसान यहाँ पे भारी ये है कि अगर आप कमज़ोर हो गए किसी दिन, आप मान लीजिए किसी कारणवश मर गए, आप राजा हो, तो राजा जो है हमारा डाउन हो गया, तो राजा का बेटा है, अगर योग्य है तो ठीक है, अगर योग्य नहीं है तो ये लोग क्या करेंगे कि इसको हथिया लेंगे। और अपने में लड़ते भी रहते थे कई बार ये लोग, तो राजा सुलह भी करवाता था। आई होप जो मैंने आपको बताया आप समझ गए होंगे।